नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नमृता शर्मा अमेरिका में राश्टपती चुनावों के लिए वोटों की गिनती जारी है बहुमत का आकड़ा 270 है और जो बाइडन ट्रम्प को काफी पीछे छोड़ कर आगे चल रही है बताय जा रहा है 264 इलेक्ट्रोलर वोट जो बाइडन के खाते में आ गए है जबकि ट्रम्प अभी तक 214 का आकड़ा भी पार नहीं कर पा हैं वहीं पर उनकी गाड़ी रुख गई है 214 पर इन सब के अलावा जो बाइडन ने अपने नाम एक और रेकॉर्ड किया है और वो रेकॉर्ड है पॉपिलर वोट्स के आधार पर दरसल जो बाइडन को 70 मिलियन से भी ज्यादा पॉपिलर वोट्स मिले हैं और अब तक इतने वोट्स किसी भी पूर राष्टपती को नहीं म सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ जो बाइडन को 72,49,341 वोट मिले हैं और जबकि आपको याद होगा बराक उबामा को इससे काफी कम वोट मिले थे एक बार मैं आपको फिर से याद दिला देती हूँ 99,498,516 वोट बराक उबामा को मिले थे तो ये एक नया खिताब है जो जो बाइडन ने अपने नाम कर लिया है इसके अलावा बिल क्लिंटन को भी इतने वोट कभी नहीं मिले थे याने कि एक तरफ जो इलेक्टोरल वोट की संख्या में भी जो बाइडन आगे चल रहे है और दूसरी तरफ जनता का जिस तरीके से उनको प्यार मिल रहा है वो भी साफ तौर पर देखने को मिल रहा है दूसरी तरफ अमेरिका की बाग डोर फिर से डॉनल्ल ट्रम के हाथ म आएगी या फिर नहीं आएगी या फिर जो बाइडन इस बार बाजी मार ले जाएंगे ये देखना बहुत दिल्चस्क होने वाला है क्योंकि 2016 के चुनाव हम सभी को याद हैं ट्रम्प उस दौरान भी हिलरी क्लिंटन से काफी पीछे चल रहे थे लेकिन लास्ट में उन्ह ही ना कहीं ट्रम्प को लेकर काफी आश्वस्त हैं आला कि इसमें भी कोई दो राए नहीं कि एक ऐसा तबका भी है जो ट्रम्प से खासा नाराज बताय जा रहा है और ये तबका काफी तादात में वहां पर है तो अभी बहत असमंजस की स्थिती है सभी को इंतिजार है कि किसके हाथ में ये बाजी जाती है ये दाओ जाता है लेकिन इन सब के बीच उमीद अभी ये की जा रही है कि अभी काफी जगाओं की वोटिंग रह रही है उनकी गिनती अभी रह रही है जिन में कैलिफॉर्निया शामिल है और माना ये जा रहा है कि अब जब सब जगा की गिनती पूरी तरीके से हो जाएगी उसके बाद तुरंथ तस्वीर निकल कर सामने आ जाएगी हाला कि काफी लंबा वक्त हो गया है सभी तहे दिल से इंतिजार कर रहे हैं कि देखना होगा आखिर में राश्च्पती की राश्च्पती चुनावों की जंग कौन जीता है